जये शिराम दोस्तों मैं आश्वाणिना स्वागत करता हूँ आपका अपने यूटूब चैनल पर दोस्तों आज दिनांक 20 मार्च 2023 समवार को आप देख रहे हैं गोशला पशुमंडी और यह पशुमंडी मंत्यप्रदेश के उज्जन डिस्टिक से 30 किलोमेटर की दूरी पर आगर उज्जन मार्ग पर इस्तिते गोशला में मुख्य मार्ग पर ही इस्तिते यह मार्ग है और कुछ बाईयों का कमेंट आया था कि किशान की बेंश को टार्गेट करें तो इस वीडियो में इस वीडियो के बाद जो अगली वीडियो डलेगी आज ही 20 मार्च को उसमें किशान की बेंश भी बताएंगे और आपने फर्स्ट टाइम हमारे यूटूब चैनल पर विजिट किया है तो चैनल को सस्क्राइब करके बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर दीजिए जिससे आने वाली अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंस सके और वीडियो अच्छा लगे त तो कमेंट बॉक्स में पुछ चकते हैं बढ़ते हैं वीडियो की और इस बेंश को टार्गेट करते हैं दोस्तों कई मांगे बाउजी साथ जार कि मांगे दोस्तों देख सकते हैं इसको भीडियो के माहद्यम से गोश्ला पच्छो मंडी की वीडियो देख रहे हैं देख सकते हैं अडर क्वालिटी अब पढ़ा है साथ में बच्छो ईको जैंनी अच्छा व्यापारिति है अब है कि दोस्तों साथ अजार कि मांगे इसकी और यह बच्चा आए साथ में अगली वेश को टार्गेट करते हैं देख सकते हैं दोस्तों तानी में इसमें करीब 7-8 लिटर के लगबग टाइम का दूद दिया है 15-16 लिटर रोज का और अंकल जी ने 56,000 में फाइनल ली है यह यापारी से देख सकते हैं इसको बढ़ते हैं अगली वेश के और देख सकते हैं दोस्तों इसको टार्गेट करते गाज़ा बच्चा है साथ में आज शुबह जानी है दोस्तो सुबह चार बजे टाज़ा बच्चा है देख सकते हैं किमागे है एक ज़ार और दूद कितना होगा वैं छगिलों के लगबग चाइब का दूद है 14 लिटर के लगबग रोज का दूद होगे और किटने तक हो जाएगे ऑंज धानल मेंया बाद में ज़ार के लगबग दोस्तो फाइनल होगे with the दूसरे ब्याद में दूड़ को देख सकते हैं इसने कि अधा कि टीमाद नैरै ट्वीच्फ को भी देख सकते हैं दूस्तो पड़ Soso दो दान काफी अच्छी पाड़ी एक दूस्तों दूस्त है अभी और Normally काफी अच्छी है वोशला पष्जू मनली की विडियो है कि एक पट्चीस एक लाग 25,000 मागे दोस्तो इसकी देख सकते हैं एंगा साथ किलो टाइम का ताइम साथ किलो टाइम का दूद है दोस्तो देख सकते हैं ये बच्छा यह साथ में कि लगबग का बच्चा है कि आप अधर कॉलिटी देख सकते हैं हो इसे आप देख रहे हैं और कितने तक हो जाएगी फाइनल गया इसको देख सकते हैं दोस्तों इस वीडियम जो अच्छी अच्छी में से उनको टार्गेट करेंगे और उनकी जानकारिया आप तक पहुंचा आएंगे अधर कॉलिटी देख सकते हैं इसको था रहे हैं वोड जानकारी जूटाते हैं इसके बारह में क्या मागए फिर इसके के फंद्रह अच्छी इसके इसके मांगे अच्छी ए जोस्तों देख सकते हैं आप अर्डर क्वालिटी देख सकते हैं आप कि इतना है दूप गया साथ लेटर साथ लेटर टाइम का साथ लेटर टाइम का दूदे देख सकते हैं 14 लिटर के लगबग रोज का दूदे और कौन से ब्यात में यह तिसरे में तिसरे में और कितने तक हो जाएगी फाइनल यह एक दस एक लाग दस जार के लगबग दोस्तों फाइनल हो सकती है और वह वाली उसका सोधा चलता है बा इसकी और इसका भी शोदा चल रहा है इसका कितना होगा दूद्बिया चेचेचे किलो के लगबग टाइम का इसका दूदे अर्डर क्वालिटी देख सकते हैं आप इसकी देख सकते हैं दोस्तों इसको मैचुर वाले कैं का दाबनी मेत पूर गयर को सकते हैं कि बयाइस हैं यह कितना तक हो जाएगी यार के लगबग फाइनल हो सकती है दोस्तों और कितनी वेंश लेक्या आए दो विग गई दो बची है यह दोनों ठीक है दोस्तों देख सकते हैं आप बढ़ते हैं अगली वेंश को टार्गेट करेंगे बने रहे हैं वीडियो के एंड तक कुछ दोस्त की कमेंट आई थी कि लोहार की दामनी बताओ तो अभी जो हमने वीडियो कवर की थी वो उनी के दामनी की बेंश देख रहे थे आप बाकी अब इन बेंशों के बारे में चर्चा करते हैं यह बच्चा है साथ में कहीं मांगे मैं एक लाग दस हजार मांगे दोस्तों देख सकते हैं हाज है क्सा में उचल्व Er लिटंव क्वालिटी देख सकते हैं और दूथ कितना होगा अब यां 6 lig 6 कि उठाइम फसक होड़ना, 6 कि अभरग तेरी में है थेना टैम्स काड़ दूध है दोस्तों बारा लीटर ऐलग बग रोच का दूदध है और अडर कॉअली Stop शक्तिया आप कुन से व्याद में विया और कितने तक हो जाएगी फाइनल कितने इसको भी देख सकते हैं दोस्तों कि अडर क्वालिटी देख सकते हैं इसका कितना होगा दूद दस लिटर रोच का की पांच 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 लीटर के टाइम का दूद दूस्तों इसका देख सकते वहिया लेकर आएं गोशला पशुमंडी में क्या नाम है व्यापका क्रश्णा आपका शंकला अच्छा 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 और आपका इसुब बहुराशा से जिनकी हमने अभी बेंज देखी है और यह कितने तक हो जाईगी फाइनल पिच्छा सी पिच्छा सी अजार के लगबग दोस्तों यह फाइनल हो सकती है जो हमने अभी देखी है दोस्तों आपने फर्च टाइम हमारे यूटूब चैनल पर विजीट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नाटिव कर संट्रेस कर दीए जिससे आने वाली अगल